पिछले 10 साल से जॉब कर रहे हैं। बिहार सरकार ने हमारी ट्रेनिंग करवाई है NIOS संस्था से, जो पूरे भारत में करवाई है।
कुचक्र रच करके यहाँ शिक्षकों के एरियर भुगतान को बाधित कर दिया है।
होली का टाइम है, पेमेंट कीजिए तो
वेतन नहीं मिल रहा आप लोगों का।
डीपीओ साहब ने कहा ये जाओ तुम लोग फर्जी टीचर है।
आज डीपीओ ने कहा है हम लोग को, डीपीओ सर ने कि सारे NIOS वाले फर्जी हैं, आप लोग का किसी तरह का कोई भुगतान नहीं होगा।
हम लोग का एरियर पेमेंट रोका गया है NIOS शिक्षकों का, इसलिए हम लोग यहाँ आज बैठ गए।
जब तक हमारी मांग नहीं पूरी होगी हम जगह नहीं छोड़ के जाएंगे।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities. मेरा नाम अभिषेक है। मुजफ्फरपुर जिले में टीईटी उत्तीर्ण जो शिक्षक हैं वो देख सकते हैं किस तरीके से जिला स्थापना, जिला जो कार्यक्रम पदाधिकारी हैं उनके कार्यालय में ताला लगा दिया है और ताला लगाने के बाद किस तरीके से विरोध कर रहे हैं। देखिए गेट पर बैठ गए हैं और गेट पर बैठकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आप देखिए बड़ी संख्या में ये शिक्षक हैं और इनकी मांग है कि NIOS जो है और एरियर का भुगतान किया जाए। इसी को लेकर ये लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और बड़ी संख्या में है और बड़ी संख्या में यहाँ पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। और बातचीत करेंगे, क्या मांग है आप लोग की?
NIOS से प्रशिक्षित जो शिक्षक हैं वे सरकार की सभी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं, RTE के सभी मानकों को फुलफिल कर रहे हैं, लेकिन सरकार के द्वारा वहां से पैसा भी जारी किया गया है और मुजफ्फरपुर के DO और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना के दोनों के ने कुचक्र रच करके यहाँ शिक्षकों के एरियर भुगतान को बाधित कर दिया है।
क्या मांग है आप लोग की, क्या कुछ
हमारी ये मांग है कि हम लोग पिछले 10 साल से जॉब कर रहे हैं। बिहार सरकार ने हमारी ट्रेनिंग करवाई है NIOS संस्था से, जो पूरे भारत में करवाई है। और अभी क्या कहा जा रहा है, हमको कहा जा रहा है, आज डीपीओ ने कहा है हम लोग को, डीपीओ सर ने कि सारे NIOS वाले फर्जी हैं, आप लोग का किसी तरह का कोई भुगतान नहीं होगा। तो हमारी ये मांग है कि अविलंब हमारा जो एरिया रोका गया है, जो बाकी ज़िलों में दे दिया गया है, उसको अविलंब भुगतान किया जाए और हमारी जैसे जॉब चल रही थी वैसे ही चलेगी, हमारा डिमोशन नहीं किया जाएगा। क्योंकि कोर्ट में जो अताउर रहमान का कोर्ट केस था उसमें कहीं भी नहीं कहा गया है कि सारे NIOS वाले फर्जी हैं और इनका वेतन रोक दिया जाए।
तो आपने सुना कि उन्होंने क्या कुछ कहा। और भी है, इधर भी कुछ बैठे हुए हैं और विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। किस तरीके से विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, क्या मांग है और क्यों बैठ गए हैं आज?
बैठने का सबसे पहला मूल कारण जो है कि NIOS ये जो कि नेशनल है, सेंट्रल गवर्नमेंट का ये एक प्लान है, उससे
दिव्यांग टीचर हैं
उससे लोगों को Teachers जो अनट्रेंड थे उनको ट्रेनिंग दिलाई गई, वो ट्रेंड हुए। अब 31 मार्च 2019 के बाद उन लोगों की रिजल्ट आई, रिजल्ट दिया, सर्टिफिकेट पर डेट दिया, तो सरकार ही ना दिया, सिस्टम ही ना दिया। एक
क्या मांग है यहाँ पर आपकी?
रिजल्ट पर जो डेट है ना, 5वें महीना का डेट है, 2019 के मई का डेट है प्रिंट पर।
ताला बंद,
उस पर क्या है ना कि ये लोग अब इन लोग अधिकारियों का कहना है कि नहीं, ये अब अनट्रेंड माने गए, जो कि सरकार पहले कह चुका है कि 31 मार्च 2019 तक जो ट्रेंड होंगे वही रहेंगे नौकरी में, उसके बाद नहीं रहेंगे। जबकि सेशन कंप्लीट पहले हुआ, एग्जाम देर से हुआ, रिजल्ट देर से दिया। सिस्टम में सीधा सा फॉल्ट है कि सिस्टम में फॉल्ट है, और भोगना कौन भोग रहा है? आम टीचर। जब हम लोग आए यहाँ कि भाई होली का टाइम है, पेमेंट कीजिए, तो
वेतन नहीं मिल रहा आप लोग का,
डीपीओ साहब ने कहा ये जाओ तुम लोग फर्जी टीचर है।
डीपीओ साहब फर्जी बोले हैं, इसलिए हम लोग आज बैठ गए हैं।
ये डीपीओ साहब को बोलना उचित था?
क्या
डीपीओ साहब बोले हैं कि जितने एनआईओ शिक्षक हैं सभी शिक्षक फर्जी है, इस वजह से हम लोग और ज़्यादा तादाद में बढ़ गए।
आप लोग कहाँ हैं अभी?
हम लोग यहाँ डीपीओ स्थापना में आए हैं, हम लोग का एरियर में पेमेंट रोका गया है एनआईओ शिक्षकों का, इसलिए हम लोग यहाँ आज बैठ गए।
यहाँ पर हैं। बहाल कहाँ पर हैं आप?
बहाल हम लोग टीचर हैं पूरे जिला से, सारे जिला से।
आप कहाँ पर हैं?
हम कुरहनी में हैं जी।
कुरहनी में।
मेरा नाम वकार आलम हुआ, प्राइमरी विद्यालय चैनपुर में है हम जी।
कौन स्कूल में? चैनपुर में। हाँ, क्या है
जी। 31/3/2019 तक हम लोग ने प्रशिक्षण पूर्ण किया। अभी तक जितना भी फिक्सेशन हो रहा था,
आप लोग को फर्जी बोला जा रहा है।
हाँ, डीपीओ स्थापना ने फर्जी बोला।
हाँ फर्जी, जितना भी फिक्सेशन हुआ था वो ट्रेनिंग डेट से फिक्सेशन था, लेकिन प्रिंटिंग डेट से वर्तमान जो सरकार है वो प्रिंटिंग डेट से जो 2005 कितना 5, हाँ
22 मार्च
22 मई 2019।
22 मई 2019 को, और कहते हैं कि हम उसी को डेट मानेंगे, जबकि हम लोग का ट्रेनिंग पहले से पूरा है और प्रशिक्षण एग्जाम वगैरह सारा कंप्लीट हो गया, हम लोग का रिजल्ट वगैरह भी आउट हो गया, लेकिन प्रिंटिंग डेट से ही हमको ट्रेंड मांग रहे हैं।
एग्जाम भी हो गया था, रिजल्ट भी हो गया था।
और उसके आधार पर जो आरटीई का जो एक्ट है कि सभी शिक्षकों को
आज किस लिए घेरा है आपने ताला? क्यों
इन्होंने एरियर बंद कर दिया, अब वेतन भुगतान में भी पेच लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि 8 साल हम लोग का डेमोशन होगा, जबकि 2013 से हम लोग बहाल हैं और ये कह रहे हैं कि 2019 से मानेंगे, 2019 के बाद मानेंगे।
हाँ, फिक्सेशन।
तो 8 साल 10 साल एरियर रोक दिया गया, वेतन में भी जो।
एरिया रोक दिया गया है।
होली का टाइम है, पेमेंट नहीं दिया, बात खत्म।
और भी शिक्षक हैं, और भी शिक्षकों से हम बातचीत करेंगे। यहाँ पर बड़ी संख्या में शिक्षक हैं और उनकी मांगे हैं कि एरियर भुगतान नहीं हो रहा है। आप लोग का मिल रहा है कि नहीं? एरियर मिला है कि नहीं?
नहीं, हम लोग का एरियर नहीं मिला हुआ। हम लोग जब तक एरियर अभी तक हम लोग का नहीं मिला, जब तक हमारी मांग नहीं पूरी होगी हम जगह नहीं छोड़ के जाएंगे।
क्या कहा जा रहा है?
हमारी मांग ये कि हमें एरियर मिले, साथ ही साथ जो 31/3/2019 है सभी NIS को उस दिन से विरमन की तिथि से घोषित हम लोग को ट्रेंड माना जाए। हम लोग को 22/5/2019 से नहीं माना जाए। हम लोग को बार बार सरकार हम लोग को परेशान
एरियर मिला है कि नहीं?
नहीं, नहीं मिला
क्या
कर रही है।
है।
कहा जा रहा है?
सर, बात सिर्फ एरियर की नहीं है, बात है कि इनका जो कुचक्र इसमें रचा हुआ है कि वो हम लोगों का जो 8 साल की सर्विस है उसको हम लोगों को करके इन लोगों को नवनियुक्त किया जाएगा।
नहीं है। नवनियुक्त
8 साल के पीछे की सर्विस को खत्म कर दिया जाएगा और अब हमें नहीं समझा जाएगा। तो ये 8 साल से जो वेतन भुगतान हो रहा था, हम लोग इसके खिलाफ भी धरना पे बैठे हैं। एरियर का आवंटन हो चुका है, उन्होंने अभी तक पेमेंट नहीं किया है और हमारी जो नियुक्ति है उसको पीछे से कैंसिल क्यों कर रहे हैं, इस पर है। आज एक मिनट, आज हमको कह रहे हैं कि आपकी पीछे की सर्विस नहीं मानी जाएगी, तो कल होकर के ये भी कह सकते हैं कि आप 31 मार्च तक आप नहीं है, ट्रेंड नहीं है, तो आप नौकरी से निकल जाएंगे।
और कई जिलों में हो चुका है। ट्रेंड नहीं है, आपको नौकरी से निकाला जा रहा है।
तो आप देख सकते हैं किस तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी विभिन्न मांगों को लेकर। ये लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, तो कई सारी मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। इनका साफ साफ कहना है जब तक भुगतान नहीं होगा, जब तक भुगतान नहीं किया तब तक ऐसे ही आंदोलन जारी रहेगा। और आज कार्यालय का घेराव किया गया है और तालाबंदी करते हुए बैठ गए हैं। तो बने रहिए live cities के साथ।